हाय फ्रेंड, कैसे हो? I hope कि दोस्तों आप ठीक ही हैं। तो मैं हूं आशीष क्रिकेटर ak9technical से, और आज हम बात करेंगे Xiaomi की तरफ से आने वाले दो दमदार फ़ोन जो Redmi Note 11 और Redmi Note 11 Pro के नाम से मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। और ये दोनों फ़ोन काफ़ी बढ़िया फ़ोन है दोस्तों। इन दोनों फ़ोन की परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया है और बैटरी बैकअप भी काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिलेगा। लुक और डिज़ाइन की बात करें दोस्तों तो काफ़ी शानदार लुक और डिज़ाइन इन दोनों फ़ोन में हमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन की डिफरेंट की बात करें दोस्तों तो इन दोनों फ़ोन के प्राइस में थोड़ा बहुत डिफरेंट हमें देखने को मिलेगा और इन दोनों फ़ोन के कैमरा पावर में हमें थोड़ा बहुत डिफरेंट देखने को मिलेगा। अदरवाइज दोस्तों इन दोनों फ़ोन में हमें कोई भी ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप 15,000 तक में अगर फ़ोन लेना चाहते हैं तो Redmi Note 11 ले सकते हैं दोस्तों, और अगर आप 19,000 तक खर्च करना चाहते हैं दोस्तों तो Redmi Note 11 Pro ले सकते हैं। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन की अगर पूरी जानकारी पानी है दोस्तों तो आपको मेरा वीडियो पूरा देखना होगा, तभी आप जान पाएंगे इन दोनों फ़ोन के डिटेल के बारे में। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें दोस्तों, ताकि आपको मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आइए चलते हैं दोस्तों इन दोनों फ़ोन की पूरी जानकारी की तरफ। तो आप मेरे वीडियो में बने रहिए अंत तक। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन की रिलीज डेट की बात करें दोस्तों तो Redmi Note 11 20 जनवरी 2022 को रिलीज होगा और इसका प्राइस 14,090 रुपया रखा गया है। और Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसका रिलीज डेट 19 जनवरी 2022 है और प्राइस 18,790 रुपया रखा गया है। अगर इन दोनों फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो Redmi Note 11 में हमें Android भी 11 का operating system, MediaTek Dimensity 810 MT6833 का चिपसेट और octa core 2.4 GHz का CPU देखने को मिलेगा और 4 GB का रैम इस मोबाइल में हमें देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसमें Android भी 11 का operating system, MediaTek Dimensity 810 MT6833 का चिपसेट, octa core 2.4 GHz का CPU और 4 GB का रैम हमें इस मोबाइल में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो इसमें Redmi Note 11 में हमें IPS LCD display, 6.6 inch का डिस्प्ले साइज, 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो, 1080 × 2400 पिक्सल का रेजोल्यूशन और 399 PPI का पिक्सल डायमेंसिटी देखने को मिलेगा। अगर हम Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसमें AMOLED display, 6.67 inch का डिस्प्ले साइज, 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो, 1080 × 2408 पिक्सल का रेजोल्यूशन और 396 PPI का पिक्सल डायमेंसिटी देखने को मिलेगा दोस्तों। और इस फोन में हमें क्रोनिंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों Redmi Note 11 में हमें पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगा और 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस फोन में हमें देखने को मिल रहा है। और Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसमें भी हमें पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगा और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस फोन में हमें देखने को मिल रहा है।
अगर Redmi Note 11 की बात करें दोस्तों तो इसकी हाइट 163.5 mm का दिया गया है। विड्थ की बात करें तो 75.7 mm का दिया गया है दोस्तों, और थिकनेस की बात करें तो 8.7 mm का दिया गया है। और Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसकी हाइट, विड्थ और थिकनेस के बारे में अभी तक पूरी जानकारी नहीं मिल पाई है दोस्तों, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं आप लोगों से। अगर इन दोनों फ़ोन की मेन कैमरा की बात करें दोस्तों तो इसमें Redmi Note 11 में हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें 50 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। ऑटो फोकस की सुविधा दी गई है दोस्तों, और LED flash की सुविधा इस फोन में हमें देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसमें हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें 108 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। ऑटो फोकस की सुविधा दी गई है और LED flash की सुविधा इस फोन में हमें देखने को मिलेगा। अगर हम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें दोस्तों तो इसमें 3840 × 2160 30 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और 1920 × 1080 30 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर इन दोनों फ़ोन की फ्रंट कैमरा की बात करें दोस्तों तो इन दोनों ही फ़ोन में हमें 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है और वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो 1920 × 1080 30 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों ही फ़ोन में हम कर सकते हैं। अगर Redmi Note 11 की बात करें दोस्तों तो इसमें बैटरी कैपेसिटी 5000 mAh का दिया गया है और बैटरी टाइप की बात करें तो ली पॉलीमर का दिया गया है। चार्जर की बात करें दोस्तों तो इसमें 33 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है और साथ में USB Type-C port इस फोन में देखने को मिलेगा। अगर हम Redmi Note 11 Pro की बात करें दोस्तों तो इसमें हमें बैटरी कैपेसिटी 5160 mAh का दिया गया है, ली पॉलीमर बैटरी दिया गया है दोस्तों। और चार्जर की बात करें तो 67 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है, साथ में USB Type-C port हमें देखने को मिलेगा। अगर हम इन दोनों फ़ोन की स्टोरेज की बात करें दोस्तों तो दोनों ही फ़ोन में हमें 128 GB का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा और दोनों ही फ़ोन में हमें डुअल नैनो सिम का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। I hope कि दोस्तों आपने मेरा वीडियो देखा। वीडियो देखने के बाद आपको कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर लगा इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा दोस्तों, ताकि मैं आपके कमेंट से मोटिवेट हो सकूं और आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आता रहूं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले दिन नए वीडियो के साथ। तो आज के लिए टेक केयर, बाय बाय।